10 on 10 पेश करते हैं हाइदराबाद में घूमने के 10 प्रमुक स्थान नमबर 10 नहरू चिडियागर हाइदराबाद का नहरू चिडियागर 1963 में स्थापित किया गया था और ये आंध्र प्रदेश की सरकार के वन विवाग द्वारस अंचालित है 380 एकड के विशाल शेत्र में फैला ये जू एक मशूर पिकनिक स्पॉट है लगबग 1500 प्रजाती के पशुपक्षी वाला ये चिडियागर देश के सबसे बड़े चिडियागरों में से एक है यहाँ का म्यूजियम देखने के लिए भी काफी लोग आते हैं नबर 9 ताच फलकनुमा महल नवाब दिकर उलुम्र द्वारा उननिसवी सदी के अंत में फलकनुमा महल बनवाया गया था जो की 2000 फीट उची पहाडी पस्तित है इस महल की भवेता के कारण इसे अकाश का आईना कहकर भी बुलाय जाता है इस महल के अंदर करीब 220 कमरे हैं और 22 हॉल हैं जिनकी सजावत बहुती शालीमता पुरवक की गई है इस महल की छटों पर लटकते हुए अती आकरशक जूमर आपका मन मोह लेंगे नमबर 8 चोव महला महल चोव महला शब उर्दू के दो शब्दों को जोड़ कर पना है जिसका अर्थ है चार महल इस महल का निर्माण 1750 में शुरूर किया गया था और ये आसब जही राजवंश और हैदराबाद के निजाम की राजगती हुआ करता था इस महल के पानी के फवारे, हरे बरे बाग बगीचे, रोशन बंगला, घंटा घर और काउंसिल हॉल इसको काफी अच्छे से सुशोबित करते हैं शुरूरात में 45 एकड में फैला ये महल अब सिर्थ 12 एकड में सीमित रह गया है नमबर 7 सलार जंग संग रहाले मुसी नदी के तर्थ पर सलार जंग संगरहाले स्तित है जहां लाखो कला की वस्तू पांडुलिपियां और किताबे संगरहित हैं इस संगरहाले में 38 गलियारे हैं यहां की वस्तूओं को मीर यूसुफ अली खान और नवाब तुराब अली खान द्वारा एकठा किया गया था इस म्यूजियम का उद्गाटन बूत्पूर प्रदानमंत्री पंडित जवालाल नहरू द्वारा किया गया था नमबर 6 गोल कॉंडा किला हाइदराबाद का गोल कॉंडा किला वास्तू कला और इंजिनिरिंग की एक अद्वितियम मिसाल है गोल कॉंडा दो तेलगू शब गोल और कॉंडा से बना है जिसका अर्थ है चरवाहे की पहाड़ी इस किले में रात को लाइट और साउंड शो का आयोजन भी होता है अगर आपने अभी तक इस भारतिये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबाकर इसे सब्सक्राइब करिये और घंटी वाले चिन पर क्लिक करना ना भूलेगा ये प्रक्पिया है एकदम निशुलक और आप देख वाएंगे हमारे वीडियोस सबसे पहले एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम जील कही जाने वाली हुसैन सागर जील हैदराबाद की काफी चहल पहल वाली जगह है इस जील के आसपास गूमने के कई स्थान मौजूद है इस जील के ठीक मड़् में बुद्ध की एक बड़ी प्रतिमा भी मौजूद है जो की एक बिराट पत्थर को काट कर बनाई गई है इस प्रतिमा का उधगाटन दलाई लामा के करकमलो दवारा किया गया था इस जील को संयुक्त राश्व द्वारा विश्व के दिल खिताब से नवाजा गया है नमबर चार बालाजी मंदिर हाइदराबाद से 30 किलोमिटर दूर एक छोटे और प्यारे गाउं चिलकुर में मौजूद है बालाजी मंदिर जो एक मशूर धार्मिक स्थल है ये मंदिर ओस्मान सागल जील के किनारे बना हुआ है और इसका निर्मान करीब 500 साल पहले किया गया था ये मंदिर अमरीका जाने की चाह रखने वालों में खासा लोकरी है क्योंकि कहते हैं जिनका वीजा ठुकराया जाता है उनके यहां आने के बाद वीजा आवेदन कबूल हो जाते हैं जिस कारण से इस मंदिर का नाम वीजा मंदिर भी पड़ गया है काला पाहड नामक पहाडी पर बना हुआ बिल्ला मंदिर 2000 टन के सफेद संगमर्मल से बनकर त्यार किया गया है जो खास तोर पर राजस्तान से लाए गए थे इस मंदिर में लक्ष्मी नरायन की 11 फीट उची मूर्ती है जिसके चारो और खुबसूरत कमल का फुल बनाया गया है इस मंदिर के निर्माण में दक्षिन भारतिये, राजस्तानी और उत्कल करला का अनूठा संगम देखने को मिलता है 1996 में रामोजी राओ द्वारा बनवाया गया रामोजी फिल्म सिटी दुनिया का सबसे बड़ा फिल्म स्टूडियो कॉंप्लेक्स है जिसका नाम गिनीज बुक आप वर्ल्ल रिकॉर्ड में भी दल्ज है यहाँ पर फिल्म शूटिंग के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले सैक्ड़ो फिल्मी स्ट मौजूद हैं जहाँ जाकर आप फिल्मी दुनिया को करीब से देख सकते हैं इस जगा देखने के लिए इतना कुछ है कि एक पूरा दिन भी मानो कम पड़ जाएगा और हैदराबाद की सबसे मशूर जगा है चार मिनार इस मारक का निर्मार्ण मुख्य तक ग्रेनाइट के पत्थर और चूने से किया गया है चार मिनार का निर्मार्ण 1591 में मौम्मद कुली कुतुब शाह द्वारा कराए गया था इस मारक में नाम अनुसार आकाश को चुंती चार मिनारे हैं जिनकी उचाई 56 मीटर है चार मिनार की चट से पूरे हैदराबाद शहर का एक अदबुद कर देने वाला नजारा देखने को मिलता है चार मिनार के पास ही लाड बजार है जो की लाग की चूडियों और कड़ों के लिए खासा जाना जाता है और तों में ये बजार खासा लोप्री है